नमस्कार, आकाश्वणी से प्रस्तूत है समाचार संध्या बिहार में नितिश कुमार ने महागट बंधन की नई सरकार के गठन के लिए दावा पेश किया महाराश में शिर सेना भाजपा सरकार के मंत्री मंडल का विस्तार नए मंत्रियों ने शपतली ग्रे और सहकारी ता मंत्री अमिज शाह ने सभी सहकारी समितियों से सरकारी खरीद पोर्टल जम में शामिल होने के अपिल की भारत छोड़ो अंदूलन की वशगाठ पर उपराश्टपती एमवेंके नाईडू और प्रधार मेंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वचंतरता से नानियों के योगदान को याद किया प्रधार मेंत्री ने आकाश्वणी से मन की बातकारिक्रम में लोगों से विचार और सुझाव साजा करने का आगरे किया देश भर में मोहरम के अफ़र पर हजरत इवाम हुसेन के बलिधान को याद किया गया चेन्नई में चवालिसमें शत्रण उलिम्पियाट का समापन भारत ने कांसे पदग जीता और एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट में भारतिय टीम की घोशना रोहित शर्मा कप्तान और केल राहुल उपकप्तान समचार संध्या में विमले इंदू पांडे के साथ मैं लवली निगम बिहार में शीन नितिश कुमार ने राजे में नई सरकार के गठन का दावा पेश किया है शीकुमार ने कहा कि राजे पाल फागु चोहान को 164 विधायकों के समर्चन की सूची सौपी गई है इनमें साथ राजनितिक दलों राश्ट्रिय जनत अदल, कॉंग्रेस, हिंदुसानी अवाम मूर्चा, वाम दल के विधायक और एक स्वेतंत्र विधायक शामिल है इससे पहले शीकुमार को जनत अदल, उनाइटेड, राश्ट्रिय जनत अदल और कॉंग्रेस के महागडबंधन का सर्वे समती से नीता चुना गया ये फैसला तीनों दलों की एक साइक्त बैठक में लिया गया जनत अदल उनाइटेड ने कॉंग्रेस और राश्ट्रिय जनत अदल के सहयोक से राजे में नई सरकार का गठन करने के लिए भारतिय जनत अदल और कॉंग्रेस ने नई सरकार के गठन के लिए शीनितिश कुमार के समर्थन में पत्र दिया है भारतिया जनता पार्टी से अलग होने का फैसला आज सुभा शी नितीश कुमार की अध्यक्ष्टा में जनता दली उनाइटेड विधायक दल की बैठेक में लिया गया शी कुमार ने कहा कि पार्टी ने NDA से बाहर होने का फैसला किया है जीतन राम मांझी के नेतरत वाले हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा ने भी अपनी राजनिते के रणनीजी तैक करने के लिए विधायक दल की बैठक की और नितीश कुमार को बिना शर्ट समर्थन देने का फैसला किया इस बीच भाजपा नेता आरके सिंग ने कहा है कि नितीश कुमार हमेशा राजनीती में यू टन लेते हैं अब फिर वापन जा रहा है राज़त के साथ ये किस तरह अपने आपको जस्टिफाई करेंगे ये हमारे समझ नहीं आती है बात भाजपा नेता रविशंकर प्रसाद ने कहा कि नितीश कुमार कब क्या करेंगे इसके बारे में उन्हें सोयम भी जानकारी नहीं होते नितीश कुमार जी हमें छोड़कर चले गए और कहा कि भाजपा उनकी पार्टी को तोड़ने का काम कर रही तो नितीश जी आज मुझे आपसे कुछ सवाल पूछना है पहला सवाल आप हमारे साथ कैसे और क्यों आये थे आपको याद हैं आपने लालू जी को छोड़ा था जब हम लोग चारा घुटाले की लड़ाई लड़ रहे आपने सम्ता पार्टी बनाई थी तो भाजपा के साथ आने की आपकी वो पहली आत्रत और आज जो सानप्रदा भाजपा के साथ रहे क्योंकि जंगल राज, लूट, परिवारवाद, प्रश्टाचा उसके खिलाफ आपने अपनी आवाज भाजपा के साथ लगाई भारती जनता पार्टी के पिहार एकायने शिकुमार पषाज के लोगों के साथ धोखा करने का आरोप लगाया पटना में बिहार भाजपा के अध्यक्ष संज networks सभाल ने कहा कि बिहार की जनता शिकुमार को कभी माफ नहीं करेगे उन्होंने कहा कि पार्टी ने 2020 का चुनाव राष्टिय जनतांत्रिक बंधन के अंतरगत लड़े थे जनता ने जनता दल यूनाइटेड और भारती जनता पार्टी को संयुक्त रूप से जना देश दिया था उन्होंने कहा कि भारती जनता पार्टी ने ज़्यादा सीटे जीती थी लेकिन इसके बावजूद शीर नितीश कुमार को मुख्य मंत्री बनाये गया लोक जनशक्ती पार्टी आर की अध्यक्ष चिराग पास्वान ने नितीश कुमार की कड़ी आलोचना करते हुए कहा कि वे अती महत्वा कांख्षी हैं और एक बार फिर राश्टिय जनतांत्री गडबंधन के साथ धोखा कर रहे हैं नई दिल्ने शिप आस्वान ने कहा कि शिकुमार का ध्यान बिहार के विकास पर नहीं बलके किवल सत्ता पर है तमाम बातों का जवाब सिव एक ही है, सिर्फ अपनी कुर्सी के लालजना, मुख्य मंद्री जी का हर फैसला सिर्फ और सिर्फ अपनी कुर्सी को केंदरित करते हुए ही वो लेते हैं, इसके अलावा कुछ और माइने नहीं रखता हुए। पास 89, जनता दल यूनाइटेट के पास 45, कॉंग्रिस के 19 वाम दलों के 16 और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के 4 विधायक हैं। विधान सभा में 103 विधायक हैं, भारती जनता पार्टी के 77 विधायक हैं। महाराश्ट्र मंत्री मंडल का आज विस्तार किया गया, 18 नेताओं को मंत्रीपत के उश्यापत दिलाई गई एक रिपोर्ट। भाजब की और से मंत्रीपत प्राप्त करने वालों में राज्य भाजपात द्यक्ष चंद्रकान पाटिल, मुंबई इकाई के अद्यक्ष मंगल प्रबाद लोड़ा, पूर्व विपक्षनिता प्राधाकुष्ण विखे पाटिल, पूर्व अर्थमंत्री सुदिर मंगंट पिदन परिशत के एक भी सदस्य का मंत्री बंडल में समाविश नहीं किया गया, लेकिन एक लड़की की हत्या के अरोपी संजे राठोड को पुन्ह मंत्री पर दिये जाने पर बाजब की प्रदेश उपाद्यक्ष चित्रावाग ने नाराज की व्यक्त की है, तथा किसी भ महिला सदस्य को मंत्री न बनाए जाने पर शिवसेना खासदार प्रेयंका जतुरवेदी तथा रष्टवादी कॉंग्रेस की खासदार सुप्रिया सुले ने निशेद व्यक्त किया है, अकाश्वाणी समाचार के लिए मुंबई से जीवन भाव सार। के समाधान के लिए आज आईज़ॉल में उचस्तरिय बैठक हुई, जिसमें दोनों राजियों की सरकारें विवाद के समाधान के लिए सहमत हुई, बैठक में मिजोरम के ग्रे मिंद्री लल्चामलियाना और असम के सीमा सुरक्षार विकासमांत्री अतलबोरा शामिल दोनों राजियों के बीच अगली बैठर अक्तूबर में होगी, इनमें सभी मुद्धों पर व्यापक विचार विमर्ष होगा, बैठक के बाद सहिंत बायान में कहा गया है कि किसी भी अपरिय घटना को रोकने के लिए सेमाधी जिलों के उपायुक्त दो महीने में कम से कम एक बार अवश्य बैठर करेंगे जम से भी अब खरीदी कपी, चाहे राज्य सरकार हो, चाहे केंदर सरकार हो, चाहे अंडर्टेकिंग्स हो, मैं कोपरेटी सुसाइटीज को आज के दिन ये भी अपिल करना चाहता हूं कि अपने आपको जैम पर रोजिस्टर करने के लिए तैयार करें, प्रक्रिया है होनी जरूरी चाहिए और जरूरी भी, क्यूकि क्वालिटी का भी चिंता करना है, शंता का भी चिंता करना है, मैं राष्टिय सहकारी संग्र को भी अपिल करता हूं कि आपका ये काम ही ही है कि कोपरेटीज का मार्केटिंग बढ़े, और कोपरेटीज का मार्केटिंग बढ़ान जेम पोर्टल सरकारी खरीद में पारदर्शिता लाने के लिए महत्योपोन भूमिका निभा रहा है। जेम पोर्टल सरकारी खरीद में पारदर्शिता लाने के लिए महत्योपोन भूमिका निभा रहा है। जेम पोर्टल सरकारी खरीद में पारदर्शिता लाने के लिए महत्योपोन भूमिका निभा रहा है। संसदिय कारिमंद्री प्रहलाद जोशी ने कहा है कि संसद का मौनसून सत्र निरधारी समय से केवल दो दिन पहले ही स्थगित किया गया। उन्होंने कहा कि विपक्षी दल सत्र के चार दिन पहले स्थगित होने की गलत खबर प्रचारित कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि ये निरनाए विपक्षी दलों की सांसदों सहित अनीक सदस्यों के अनुरोध पर किया गया। श्री जोशी ने कहा कि विपक्ष का एजेंडा संसत की कारवाही में व्यवधान पहुँचाना और बाइकॉट करना है। शून्यकाल और प्रश्नकाल के जरीए विपक्ष कई मुद्दे उठा सकता था लेकिन महंगाई के मुद्दे पर चर्चा के लिए उन्होंने सदन का बहित का मन किया। श्री जोशी ने कहा कि मौनसून सत्र का आधा से ज्यादा समय द्यावधान में ही निकल गया। कॉंग्रिस पार्टी जनता की पैसे के तिमत पर एक परिवार को बचाने में लगी है। कारियों से कहा कि अधि कोई भी लोगों को विभिन कारिक्रमों के बारे में साधारन और आसान भाषा में जानकारी देता है। तो लोग अपने पातरता और सरकारे प्रक्रिया को भेतर डंग से समझ सकते हैं और इससे पारदर्शीता आती है। एक खदम और बुज़ूर्गों के लिए। 14 अगस को प्रसारित होने वाले हमारे कारिक्रम का विशह है बुज़ूर्गों का खान पात। आप अपने सवाल हमें 11 अगस तक भेड़ सकते हैं। हमारा वाट्सअप नमबर है 928-909-4044। आप अपने सवाल हमें इस पते पर एमेल भी कर सकते हैं। समाचार संध्या में आपका फिर स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले मुख्य समाचारों पर एक नजर। बिहार में नितीश कुमार ने महा गटबंधन के नई सरकार के गठन के लिए दावा पेश किया। महराष्ट में शिवसेना भाजपा सरकार के मंत्रि मंडल का विस्तार नए मंत्रियों ने शपत ले। ग्रेह और सहकारिता मंत्री अमिच्राह ने सभी सहकारी समितियों से सरकारी खरीद पोर्टल जैम में शामिल होने के अपेल के। भारत छोड़ो आंदोलन के वर्षगांट पर उपराश्टुपती एम वेंकईया नाइडू और प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी ने स्वतम दृता से नानियों के योगदान को याद किया। प्रधान मंत्री ने आकाश्वाणी से मन के बाद कारिक्रम में लोगों से विचार और सुझाव साजा करने का आगर किया। देशभर में मुहरम के अउसर पर हजरत इमाम हुसेन के बरिदान को याद किया गया। चेंड़ई में 44 शतरंज ओलंपियार्ट का समापन भारत ने कांसे पदक जीता। और इशा कप क्रिकेट टूर्णामेंट में भारती टीम की घोशना रोहिच शर्मा कप्तान और के एल राहुल उप कप्तान। पर्फ से ढके पहाड। हवा के साथ जूमते चीड सिनार, जीलू पर तैरते शिकारे, हरी भरी घातियों के दिलकश नजारे, आकाश्वानी समाचार आपके लिए लेकर आया है जम्मु कश्मीर विशेश शिंखला एक नई सुब़, हम बात करते हैं विकास की, निवेश की, पर्यतन की, संस्कृती और रोज हो रहे बदलावों की, एफम गोल्ड पर सुनिये हर शुक्रवार रात नौ बज कर पंधरा मिनट पर आकाश्वानी समाचार की विशेश प्रस्तुती, जम्मु कश्मीर एक नई सुब़, प्रधानमंती नरिंद्र मूदी ने इस महीने की 28 सारिक को आकाश्वानी से प्रसारित होने वाले मन की बात कारिकरम के लिए लोगों के सुझाव मांगे हैं, रेडियो पर मासिक कारिकरम मन की बात की ये बानवी वी कड़ी होगी, प्रधानमंती ने कहा है कि विभिन विश्यों पर उन्हें भेजे गए सुझावों को अगले मन की बात कारिकरम में शामिल किया जा सकता है लोग अपने विचार नमो एप और mygov.openforum पर भीच सकते हैं वे टोल फ्री नंबर 18-00-11-7-8-00-00 पर भी अपने सुझाव हिंदी और अंग्रेजी में रेकॉर्ड करा सकते हैं फोन लाइने 25 अजस तक खुरी रहेंगी 1922 पर पुद्धुचेरी के मुख्य मंद्री एन रंगा सामी ने आज ने दिल्ली में प्रधान मंद्री नरींद्र मोदी से मुलाकात की और कींडर शांसित परेश को दी जाने वाली कींडरी साहता को बढ़ाने का अनुरोथ किया पुदुचेरी विधान सभा के कल शुरू होने वाले सत्र के मद्दे नजर श्री रंगा सामी का दिल्ली दोरा महत्वपूर्ण है श्री रंगा सामी को भी केंद्र शासित प्रदेश के लिए एक पूर्ण बजट प्रस्तुत करने के उम्मीद है पुदुचेरी में ये प्रथा रही है कि राज्य विधान सभा में केवर लेखा नुदान पारित किया जाएगा क्योंकि राज्य का बजट पूरी तरह से केंद्र सरकार की साहता पर निर्भर है मुख्य मंत्री रंगा सामी ने प्रधान मंत्री को सौपे ग्यापन में कहा कि केंद्री साहता के बिना बजट पेश करना संभव नहीं होगा भारत छोडो आंदूलन की वशगाठ पर उपराश्यपती M. Venker Naidu और प्रधानमंती नरेंद्र मूदी ने स्वैसंत्रता सेनानियों की योगदान को याद किया उपर आश्पती एमवेंके नाईडू ने कहा है कि भारत छोड़ो आंदूलन दिवस हमें याद दिलाता है कि एकता देश की सबसे बड़ी ताकत है। श्री नाईडू ने कहा कि इस दिन देश स्वेतंतरता सेनानियों के निस्वात बलिदान और अथक प्रयासों को याद करता है। उन्होंने सभी लोगों से समर्द, समगर, शांत और सोहारपून भारत बनाने की अपिल की। प्रधान मंती नरिंद्र मोदी ने कहा कि राश्रपिता महात्मा गांधी से प्रेरित होकर भारत छोडो आंदोलन में लोकनायक जैप्रकाश नाराएंड और डाक्टर राम मनोहर लोहिया जैसे महान लोगों से समाज के सभी लोगों के उलेखने भागेदारी थी। श्री मोदी ने लोकनायक जैप्रकाश नाराएंड के इस कथन को याद किया कि 9 अगरस्त का दिन भारत की राश्रेक क्रांती का एक ज्वलन्त प्रतीक बन गया है। पोटलाइट कारिक्रम में केंद्रिय जनजातिय कल्यान मंत्री अर्जुन मुंदा के साथ विशीष भेटवालता प्रसारित करेगा। शिमुंदा ने कहा है कि जनजातिय समधाय के प्रगति के लिए पिछले आठ वर्षों में अनेक योजनाय शुरू के गई हैं और उनके सफल कारियान वयन के सार्थक परिणाम भी सामने आ रहे हैं। पिछले आठ वर्षों के कालखन में जदी हम देखें तो जहां कारेकरम को हम नीचे तक पहुचाने में सफल हो रहे हैं वहीं अब जनजातिय समधाय 75 साल पूरा होने के उपलक्ष में उत्सो मनाने के महोल में हैं। और इस समय जदी हम देखें तो और जदे जनजातिय समुधाय के लिए आदिवासियों के लिए महतवपूर हो जाता है कि आजादी के लंबे कालखन बाज यानि अमरित 900 काल में स्रीमती द्रोपदी मुर्मू पहली आदिवासी महिला के रूप में राश्पती के पद को सु ये पूरी भीटवारता आज रात 9 बसकर 15 मिनट से एफेम गोल्ड चैनल और अतरिक्त मीटों पर सुनी जा सकती है ये कारिक्रम हमारी यूट्यूब चैनल न्यूज ओन A.I.R. आफिशल पर भी उपलब रहेगा अभी हवी प्राप्त समचार्थ के अनुसर श्री नितिश कुमार कल शाम 4 बजे बिहार के मुखे मंतरी के शापत लेंगे राजपाल फागु जोहान नितिश मंतरी मंडल को शापत दिलाएंगे दूर दर्शन इस महीने की 14 तारिक से धारवाइक स्वेराज भारत के स्वेतंतरता संगराम की समगर गाथा का प्रेसारन करेगा 75 कडियों वाला ये धारवाइक हर रवीवार रात 9 बजे दिखाया जाएगा ये धारवाइक स्वेतंतरता सेनान्यों और स्वेतंतरता संगराम के गुमनाम नायकों के योगदान को दर्शाएगा धारवाइक का नौ क्षेत्रिय भाशा और अंग्रेजी में भी रुपान्त रण किया जा रहा है। धारवाहिक का क्षेत्रिय संस्क्रण इस महीने की 20 तारिक से दूरदर्शन के क्षेत्रिय चैनलों पर प्रैसारित होगा। आकाश्वाणी 20 धारवाहिक का प्रैसारण इस महीने की 20 तारिक से हर शरी वर दिन में 11 मजे करेगा। सिंगापूर ने आज नेताजी सुभाश्यंद्र बोस से जोड़े स्थल पाधांग को पचतरवा राष्ट्रे स्थल घोशित किया गया। पाधांग से नेताजी सुभाश्यंद्र बोस ने जुलाई 1943 में दिल्ली चलो का नारा दिया था। सिंगापूर आज अपना 57 वाराष्ट्य दिवस मना रहा है। साथ एक राष्ट्र का उधै भारत का गौरब शाली स्वतंत्रता संग्राम आधुनिक विश्व के अब तक के सबसे महांतम संघर्षों में एक है। आकाश्वाणी समाचार आपके लिए प्रते दिन लेकर आता है इस संघर्ष की एक झालत। 9 अगस्त स्वतंत्रता सेनानी सेद एहमदुल्ला कादरी की जयनती है। उनका जन्म 1909 में हैदराबाद में शमसुल्ला कादरी के घर हुआ था। शमसुल्ला कादरी प्रसिध लेकर थे जिन्होंने सेद को काफी कम उमर में सहितिकारों से परिचित कराया। सेद एहमद खादरी ने प्रसिध समाचार पत्र सल्तनत की स्थापना की। उन्होंने पैसा और तारिख नामक दो समाचार पत्रों के लिए भी लिखा। 1946 में खादरी हैदराबाद राज्य के पहले पत्रकार थे जिन्होंने उर्दू समाचार दैनिक सल्तनत में एक राष्ट्र से धांत की पक्ष में लिखा था। उन्होंने राष्ट्र वयापी आंदोलन में शामिल होने का फैसला किया और आंधर प्रदेश राज्य विधान परिशद के सदस्से बने। वे आंधर प्रदेश राज्य हज समीती के अध्यक्ष भी रहे। कादरी ने जीवन भर कई महत्वपूर्ण अपदों पर काम किया। वे लुत्फुत दौला ओर्येंटल रिसर्च इंस्ट्यूट के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए। सायद एहमदुल्ला कादरी को 1966 में भारत सरकार ने पदमश्री से सम्मानित किया। पांच अक्टूबर 1985 को उनकी मृत्य हो गई। स्वतंत्रता सेनानी सायद एहमदुल्ला कादरी को हमारा साधर नमन। ओ आमार देशेर मती तोमार परे ठेकाई माथा। 9 अगस्त त्रेलोग के नाथ चक्रवर्ती की पुर्णे तिथी है। उनका जन्म 1889 में वर्तमान बांगलादेश के मैमन सिंग में हुआ था। वो 1906 में स्वतंत्रता संग्राम में शामिल हुए और ढ़ाका अनुशीलन समीती के सदस्से बन गए। 1908 में उन्हें क्रांतिकारी गतिविधियों के लिए पहली बार खिरफ्तार किया गया जिसके परिणाम स्वरूप वे शिक्षा पूरी नहीं कर सकें। क्रांतिकारी गतिविधियों में सक्रिय भागीदारी के कारण त्रेलो के नाथ को 1914 में कलकत्ता में फिर से गिरफ्तार कर लिया गया और बारी साल शेडियंत्र के मामले के कारण अंडमान भेज दिया गया। सजा समाप्त होने पर प्रेलो के नाथ कोलकाटा वापस आ गए। वहाँ उन्होंने नैशनल स्कूल की कमान सम्हाली। 1927 में उन्हें फिर से गिरफ्तार कर लिया गया और बर्मा की जेल में भेज दिया गया जहांवे एक साल तक रहे। जेल से छूटने के बाद वो हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी में शामिल हो गए। उन्होंने 1929 के लाहौर कॉंग्रेस अधिवेशन में भाग लिया। वो 1930 से 1938 तक आठ वर्स जेल में रहे। रिहाई के बाद उन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया और 1942 में जेल गए। उन्हें 1946 में जेल से रिहा कर दिया गया। तुमी अन्हों मुखे तुले दिले। तुमी शितान जाने जुडाई ले अन्हों मुखे तुले दिले। पूर्वी पाकिस्तान के नर्मान के बाद वे वहां जनसेवा में समर्पित रहे। 1970 में वे स्वास्य संबंधी समस्याओं के कारण दिल्ली आ गये। 9 अगस्ट 1970 को दिल्ली में उनका निधन हो गया। आकाश्वणी समाचार के ओर से बहादूर शहीद त्रैलोक्यनाथ चक्रवर्थी को हमारा साधर्नमन। हम स्वतंत्रता से नानी कमला प्रसाद विश्व कर्मा को भी समरण कर रहे हैं। वो उत्तर प्रदेश के आजम गढ़ के निवासी थे। मात्र 9 वर्ष की आयू में उन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया। पुलिस फाइरिंग में उन्हें गोली लगी लेकिन बाद में उन्हें गिरफतार कर लिया गया और छे महिने के कठोर कारावास की सजा सुनाई गई। 9 अगस्त 1942 को जेल आधिकारियों की गमभीर यातनाओं की कारण जेल में कमला प्रसाद विश्रोकर्मा की मृत्य हो गई। आकाश्वानी समाचार की ओर से देश के वीर सपूत कमला प्रसाद विश्रोकर्मा को नमन। इसके साथ ही आज की एक गड़ी यहीं संपन होती है आकाश्वानी समाचार के साथ आजादी का सफर। कल फिर मिलते हैं एक नई कड़ी के साथ। अब हर घर की छट पर शान से फैरेगा तिरंगा। गुन-गुनाएं जाएंगे नवविकास के गीत। आन-बान-शान का प्रतीत राश्ट्रदवज तिरंगा। आएए आजादी के अमरित महुत्सव के 52 अवसर पर इस स्वाधीन का दिवस हर घर फैराते हैं तिरंगा। और लेते हैं भव्य और सशक्त भारत के निर्मान का संकल्प। आएए हर घर फैराएं तिरंगा। आशुराय महर्रम आजदेश के विभिन हिस्सों में पूरी शृध्धा के साथ संपन हुआ। ये दिन पैगंबर महुम्मद के नवासे हजरत इमाम हुसेन और उनके सहीयोग्यों के शहीद होने का प्रतीक है। उन्होंने कर्बला में सत्य, न्याय और सच्चाई के लिए अपने प्राण नियोच्छावर कर दिये। इस सबसर पर ताजिये निकाले गए और शाम को निश्चत इस्थानों पर उन्हें दफनाया गया। धार्मिक सभाएं भी आयुजित की गए और धार्मिक नेताओं ने कर्बला से सम्मदित घटनाओं के बारे में लोगों को बताया। प्रधान मंत्री नरेंद्र मुदी ने कहा है कि आशुरा मुहरम हजरत इमाम हुसेन की कुर्बानी को याद करने का दिन है। शीर नरेंद्र मुदी ने कहा कि हजरत इमाम हुसेन को सच्चाई के प्रती उनकी अटूट प्रती बदता और अन्याई के खिलाफ लड़ाई के लिए याद किया जाता है। गधान मंत्री ने कहा कि उन्होंने समानता और भाईचारे को भी काफी महतु दिया। शतरंज ओलंपियाड में आच्छे नई के जवाहलाल नहरू स्टेडियम में रंगा रंग कारेक्रम के साथ संबंपन हो गया। मामल पुरम में आयोजित इस प्रत्योगिता में उस बेकिस्तान ने स्वर्ण, आर्मेनिया ने रजट और मेजबान भारत ने कांसे पड़क जीता। शतरंज ओलंपियाड का उध्गाटन 28 जुलाई को प्रधान मंत्री नरीन रमोदी ने किया था। प्रत्योगिता के तौरान भारत के पांच बार के विश्व चेंपियन विश्वनाथन आनंद को फिडे का उपाध्यक्ष चुना गया, जबके निवरतमान अध्यक्ष आर्केटी वर्कोविच को दूसरे कारेकाल के लिए अध्यक्ष चुन लिया गया। इस बेश आरकेटी ने कहा है कि तिव्यांग खिलाडियों के लिए शत्रंज ओलंपियाड इस वर्ष आयोजित किया जाएगा भारती क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने एशिया कब टूर्णामेंट के लिए टीम की खोश्टा कर दी है प्रस्योगीता इस महिने की 27 तारीक से संयुक तरब अमिरात में होगी रोहिद शर्मा टीम के कप्तान और के ल्राहुल उप कप्तान होगे विराट कोहली भी 15 सदसी अदल का हिस्सा होगे इशिया कब टूर्णामेंट 2020 प्रारूप में 27 अगस्ट से 11 सितंबर तक खेला जाएगा इस टूर्णामेंट में 6 टीमें शामिल होगी भारत का पहला मैच 28 अगस्ट को पाकिस्तान से होगा कल के मौसम का पूर्वानुमान दिली में आँशिक रूप से बादल चाय रहेंगे मॉंबई और कोलकाता में तेज बारिश के आसार हैं शिनगर में आस्मान साफ रहेंगा जम्मू और मुझफराबाद लेह और गिलगित में बादल चाय रहेंगे औरंत में मुख्य समाचार एक बार प्पिर बिहार में मितिश कुमार कल दोपेहर बाद मुख्य मंत्री पद की शापत लेंगे राजेपाल पागु चोहान मंत्री मंडल को शापत दिलाएंगे महराश में शिवसेना भाजपा सरकार के मंत्री मंडल का विस्तार नए मंत्रियों ने शापत ली ग्रे और सहकारी ता मंत्री अमिट शहा ने सभी सहकारी समित्यों से सरकारी खरिद पोर्टल जम में शामिल होने की अपील की भारत छोड़ो आंदुलन की वशगाट पर उपराश्पती एमवेंका एनाइडू और प्रधान मंत्री नरेंद मोधी ने स्वेटन तता सेनानियों की योगदान को याद किया प्रधान मंत्री ने आकाश्वने से मन की बात कारिक्रम में लोगों से विचार और सुझाव साज़ा करने का आग्रे किया चेनेई में 44 में शत्रन जुलेंपियाट का समापन भारत ने कासे पदर चीता इसके साथ ही समचार संध्या का ये अंक समाथ हुआ नमस्कार